जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत आपका teachers adda247 के यूट्यूब चैनल पे। देखिए, बिहार जो है वो एक ऐसे ट्रैक पे चल रहा है जहां वो कह रहे हैं कि हम बहुत जल्दी एक कैलेंडर इशू कर देंगे जिसमें हम हर साल टीचिंग के एग्ज़ाम लेंगे, जिसमें उन्होंने कहा था कि हम bihar stet भी दो बार लेना चाह रहे हैं साल में, और साथ ही साथ हर वर्ष हम चाहते हैं कि अगस्त में हम टीचिंग का एग्ज़ाम लें, यानी टीआरई लें, यानी टीचिंग रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम लें। ठीक है, उसी के तहत एक जो न्यूज़ आ रही है कि बिहार बोर्ड ने अपनी तारीखों का कुछ ऐलान किया है, जिसमें वो कह रहे हैं कि 15 से 23 फरवरी के बीच वो मैट्रिक की परीक्षा लेंगे, 1 से 12 फरवरी के बीच वो इंटर की परीक्षा लेंगे। इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप इस पर ध्यान से देख पा रहे होंगे तो 1 से 20 मार्च के बीच ये एस्टेट परीक्षा का आयोजन करना चाह रहे हैं, जहां पर जो एसबी टेट की परीक्षा है वो 22 से 23 के बीच होनी चाहिए और एस्टेट की मार्च 2024 के लिए जो है वो आवेदन की तारीख ये कह रहे हैं 14 से 28 दिसंबर तक हम एस्टेट का फॉर्म भरवा लेंगे। ठीक है, उसमें यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट है, इसमें शायद हो सकता है आपको थोड़ा क्लियर ना दिख रहा हो, पर इसमें बिहार विशेष अध्यापक विद्यालय अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी बी एस एस्टेट, जिसके अभी आपको पता है कि नोटिफिकेशन आए हैं, वो परीक्षा ये 22 जनवरी से 30 जनवरी के बीच में प्रस्तावित है, संभावित तिथि है, हो सकता है इसमें बदलाव भी आपको देखने को मिले। और साथ ही साथ माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एस्टेट 2024 के लिए जो पहला एस्टेट कराने की बात की जा रही है वो संभावित तिथि है 1 मार्च से लेकर 20 मार्च तक, और उसके फॉर्म आने की जो तिथि है वो कह रहे हैं कि 14 दिसंबर के बाद कभी भी आ सकती है। फॉर्म की जो डेट है वो ये कह रहे हैं कि लगभग आपका 14 से 28 दिसंबर तक। तो इसका मतलब यह है कि पहले एस्टेट होगा और उसके बाद वर्ग 9, 10, 11, 12 की परीक्षा आपको अगस्त तक देखने को मिल सकती है। 1 से 5 और 6 से 8 में भी संभावनाएं बन सकती हैं, वो डिपेंड करता है कि कितनी सीटें खाली हैं या और कितनी सीटें उसके अंदर ऐड हुई हैं। ठीक है, तो बने रहिए चैनल के साथ, इस तरह की किसी भी न्यूज़ किसी भी अपडेट के लिए देखते रहिए teachers adda 24/7। जय हिंद।